हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है Coreldraw में पासपोर्ट साइज़ को कैसे क्रिएट करना है उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। बहुत ही आसानी से आप इधर वर्क कर सकते हैं। तो उसके लिए क्या है, एक इमेज इंपोर्ट कर लेता हूँ। इधर क्या है, एम्प्टी स्पेस पे माउस को राइट क्लिक करना है, इंपोर्ट करना है। तो देखो अभी ये क्या है, एक इसमें क्या है, एक इमेज ले लेता हूँ। इधर क्लिक करके इसे ड्रैग किया मैंने। सो ड्रैग करने के बाद अभी क्या है, एक रेक्टेंगल टूल लेता हूँ। लेके इधर क्या है, ऐसे एक रेक्टेंगल लिया मैंने। अभी इसका जो साइज़ है, अभी देखो यूनिट क्या है, इधर आपको इंचेस में दिखा रहा है। एक बार इसको डिसेलेक्ट करो आप, इधर क्या है इंचेस में दिखा रहा है। अभी इधर सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके इसको आपको क्या करना है, one point five by two देता हूँ। One point five by two का एक बॉक्स आ गया है। अभी इसको क्या है, कॉपी पेस्ट करता हूँ, दो बॉक्स हो गया अभी। अभी इसमें क्या है, यूनिट को आप क्या करो, मिलीमीटर कर लेता हूँ। यूनिट को देखो अभी मिलीमीटर कर लिया। अभी ये सिलेक्टेड है तो इसको अभी मैं क्या करता हूँ, थर्टी फाइव बाय फोर्टी फाइव लेता हूँ। यानी पासपोर्ट साइज़ हम क्या करते हैं, thirty five by forty five M M का साइज़ करते हैं। तो इसलिए अंदर का जो बॉक्स है वो अभी पासपोर्ट साइज़ का हो गया। अभी इसको क्या है, माउस राइट क्लिक से इसे होल्ड करके इसे ड्रैग करता हूँ। ड्रैग करके इस जो अंदर जो बॉक्स है इसके अंदर लेके आता हूँ। देखो अभी जैसे ही इसके अंदर आता हूँ तो कर्सर चेंज हो रहा है। जैसे ही कर्सर चेंज होता है तभी आपको क्लिक को छोड़ देना है। अभी इधर क्या है, पावर क्लिप इनसाइड करके है, इधर क्लिक करता हूँ तो देखो अभी इस बॉक्स के अंदर ये फाइल आ गई। अभी अभी इसको एक बार आप क्या करो, कंट्रोल को होल्ड करते हुए आपको इधर क्लिक करना है तो ओपन होता है ऐसे। तो इसको आप क्या है एडिट कर सकते हैं। तो थोड़ा नीचे लिया मैंने और इसका जो साइज़ है इसको थोड़ा कम कर लेता हूँ ऐसे। आपको जैसा सेट करना है उस तरह क्या है आप इधर सेट कर सकते हैं। सो देखो अभी इतना लिया मैंने। अभी इसको क्या है, कंट्रोल को होल्ड करते हुए आउटसाइड आप यानी बाहर की तरफ आपको एक बार क्लिक करना है। तो देखो अभी जो पावर क्लिप हमने ओपन किया था अभी वो क्लोज हो गया। सो इतना करने के बाद अभी क्या है, जो आउटसाइड जो बॉक्स है इसको सिलेक्ट रखते हुए इसको क्या है एक वाइट शेड देता हूँ। वाइट शेड देने के बाद इसका जो आउटलाइन है इसको रिमूव कर देता हूँ। यानी इधर क्या है क्रॉस मार्क में आके माउस राइट क्लिक करना है। तो देखो अभी आउटलाइन रिमूव हो गया। अभी इन दोनों को ऐसे सिलेक्ट करके इसको क्या है कंट्रोल जी बोलता हूँ। कंट्रोल जी बोलने से क्या है ऐसे ग्रुप हो गया। ग्रुप होने के बाद आपको क्या करना है, ऑब्जेक्ट में आना है। ऑब्जेक्ट में आने के बाद क्रिएट में आना है। क्रिएट में आके पैटर्न फिल में आता हूँ। इधर क्लिक किया मैंने तो देखो भी ऐसे आ गया। तो इधर क्या है बिटमैप करके आपको दिखा रहा है, बिटमैप ही रखता हूँ अभी के लिए। इसको क्या है सिर्फ ओके बोलता हूँ। तो देखो भी ऐसे क्रॉप जैसा एक टूल आ गया। अभी इस एज पे आना है। अभी देखो इधर आपको नोड करके ऐसे बता रहा है, तभी आपको क्या है ऐसे क्लिक करके ड्रैग करना है। इस नोड तक लेता हूँ, इधर इस कॉर्नर तक लेना है आपको। लेने के बाद इधर क्लिक छोड़ देता हूँ। अभी इसको आपको क्या करना है, एक्सेप्ट करना है।
इधर एक्सेप्ट करने से क्या होता है, अभी देखो एक बिटमैप बन जाता है। अभी इसका रेजोल्यूशन क्या है, 300 रखा है, इसको 300 रखना है। अभी इधर देखो इसका कलर मोड क्या है, आरजीबी रखा है। सो आरजीबी रख के अभी मैं क्या करता हूँ, इसको ओके बोल देता हूँ। तो देखो अभी ये क्या होता है, एक पैटर्न हो जाता है। अभी इसमें देखो इधर कैटेगरी करके है, कैटेगरी में चूज़ कैटेगरी करके है, इधर क्लिक करता हूँ। क्लिक करके इधर क्या है, न्यू कैटेगरी लेता हूँ। न्यू कैटेगरी में क्या है, इधर न्यू कैटेगरी नेम आप दे सकते हैं। जैसे कि अभी मैं पैटर्न देता हूँ, पैटर्न करके सेव करता हूँ इसको। तो सेव कर दिया मैंने। अभी इसको क्या है, एक फोर बाई सिक्स का एक बॉक्स लेता हूँ, यानी अभी विड्थ इसका क्या है सिक्स करना है मुझे। अभी देखो यूनिट आपको मिलीमीटर दिखा रहा है। एक बार इसको डिसेलेक्ट करके आप क्या करो, इधर इंचेस करके इसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करके इसको क्या है सिक्स बाय फोर करता हूँ। सिक्स बाय फोर हो गया। अभी सिक्स बाय फोर करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इधर आपको फिल में आना है। इधर क्या है इंटरेक्टिव फिल करके है, इधर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद ये जो प्रॉपर्टी बार है इसके अंदर क्या है, इधर बिटमैप करके है, बिटमैप में आता हूँ। तो जैसे ही बिटमैप में क्लिक किया तो देखो भी ये जो हमने बनाया हुआ था वो इधर से आ गया, ऐसे फिल हो गया अभी। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इधर है एडिट में आता हूँ। इधर क्या है आप एडिट फिल कर सकते हैं, एडिट फिल करता हूँ। एडिट फिल में आने के बाद आपको क्या करना है, अभी देखो ये स्क्वायर में आ रहा है, यानी स्ट्रेच लग रहा है आपको। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इधर है इसको क्या है, अगर ये प्रोपोर्शनेट लॉक है तो इसको रिमूव करना है आपको। इसको रिमूव करके अभी मैं क्या करता हूँ, विड्थ में हमने 1.5 बाय टू लिया था, 1.5 बाय टू रखता हूँ। टू रख के इसको क्या है आपको ओके बोलना है। तो देखो अभी ये क्या है, एक फोर बाई सिक्स में एट कॉपीज़ आ गए आपको। अभी इसका जो बाहर का जो आउटलाइन है इसको राइट क्लिक करता हूँ, यानी रिमूव किया मैंने। अभी इन सबको सिलेक्ट करके एक्सपोर्ट करता हूँ। फाइल में जाके एक्सपोर्ट बोलना है आपको। एक्सपोर्ट बोलने के बाद अभी समझो इसको क्या है, मुझे एक डेस्कटॉप पे टेम्प करके फोल्डर है, इसमें सेव करना है मुझे। तो इसको क्या है प्रिंट करके नाम देता हूँ। अभी इसमें क्या है जेपीजी में सेव करना है मुझे, जेपीजी फॉर्मेट इधर दिखा रहा है। अभी सिलेक्टेड ओनली रख के अभी मैं क्या करता हूँ इसको सेव बोलता हूँ, यानी एक्सपोर्ट बोल दिया मैंने। एक्सपोर्ट बोलने के बाद आपको क्या करना है, इधर कलर मोड क्या है आरजीबी रखना है। आरजीबी रख के इधर क्या है आपको रेजोल्यूशन इधर क्या है 300 है। देखो भी ये रेजोल्यूशन क्या है 300 है। अभी इसको क्या है ओके बोलता हूँ। तो देखो अभी ये क्या है सेव हो गया। अभी अभी इसको इंपोर्ट करता हूँ मैं, माउस राइट क्लिक करना है आपको, इंपोर्ट करना है। अभी देखो इधर आ गया, इसको डबल क्लिक करता हूँ तो देखो भी ऐसे इंपोर्ट हो गया। इसको क्या है आप प्रिंट के लिए आप भेज सकते हैं। ये आपको समझ में आ गया। अभी इसी तरह क्या है आप अलग-अलग साइज से भी आप ले सकते हैं। समझो अभी इसमें क्या करता हूँ, एक सिक्स बाई एट लेता हूँ, साइज़ क्या है सिक्स बाई एट लेता हूँ। देखो अभी ये सिक्स बाई एट आ गया। अभी इसको क्या और एक ऐसे कॉपी कर लेता हूँ। इसमें क्या है अभी एक ट्वेल्व बाय एट लेता हूँ, यानी ट्वेल्व बाई एट बोले तो एट बाई ट्वेल्व है अभी। सो अभी इसमें क्या है, इसमें भी आप फिल कर सकते हैं। अभी देखो फिर से इंटरेक्टिव फिल टूल में आता हूँ, आके आपको क्या करना है, पैटर्न लेना है। देखो भी ऐसा आ गया। इधर क्या है, एडिट फिल करके है। इधर आने के बाद आपको क्या करना है, इधर 1.5 बाय टू देना है, इसको टू देता हूँ, ओके बोल दो आप। तो देखो भी ऐसा आ जाता है। तो इसी तरह अगर समझो इसमें आपको लेना है तो आपको क्या करना है, इधर फिर से इधर इंटरेक्टिव फिल में आना है। आने के बाद इधर बिटमैप में आना है। बिटमैप में ये सिलेक्शन ले लेता है। इधर आके आपको एडिट फिल करना है। एडिट फिल में आके आपको क्या करना है, साइज़ को देना है 1.5 बाय टू देता हूँ, 1.5 बाय टू देना है आपको। टू देने के बाद इसको क्या है, ओके बोलता हूँ। तो देखो अभी ये क्या है, इधर 32 Passport size आ गया। इधर ये क्या है, 32 कॉपीज़ है इसके अंदर। अभी इसका जो आउटलाइन है इसको रिमूव करता हूँ। इसको भी इसी तरह क्या है आप एक्सपोर्ट करके सेव कर सकते हैं। और इसका भी क्या है आउटलाइन रिमूव करता हूँ। जेपीजी में एक्सपोर्ट करके आप प्रिंट के लिए भेज सकते हैं। ये आपको समझ में आ गया। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।